आज रक्षा बंदन है और मुझे कोई भी आईडिया नहीं है कि मैं कौन से राखी बनाओं अरे कोई बात नहीं वैसे भी मैं आज प्लाकी की इजी डियाईवाइस शेयर करने वाली हूँ एंवेज वीडियो मज़ेदार होने वाला है तो वीडियो को स्टार करते हैं तो मैंने यहाँ पर ख्ली की मोल्ड़ीट क्ले ले लिया है मेरे पास मोल्ड़ी क्ले की इतने बड़ी सेट है पर आप लोगों ऊतने बड़ी कोई जुरूत नहीं है लूंटीव 10-10 वे मोटी है अब इस इसका भी इस्तमाल कर सकते हो कि अब ही मुल्डी क्ले कि हार्डर और रेजिन को अच्छे से मिक्स करेंगे कले हाथों करो में न चिप्के इसके लिए मैं यहा पर इस्तवाल कर रहे हूँ डयल्कम पाउडर क्ले को अच्छे से mix करने के बाद मैं एक knife की होसे कले को wider shape दे दूँगी एक्स्ट्रा क्ले को हटाने के बाद मैं एक डिवाइडर के हर्प से क्ले में तो बूल कर दूंगी और फिर ड्राइ होने के लिए छूँदूंगी क्ले एकदम ड्राइ हो चुका है अब मैं जिसो का एक प्लाइ करूंगी अगर आपके पैस वाइड जिसो नहीं है और यू कन यूज वाइड एक्रेलिक पेंट एस वेल जिसो एकदम ड्राइ हो चुका है और अभी मैं कलरिंग करना स्टार्ट कर दूंगी बेस दी कलरिंग दिक दम कंपली हो चुका है अब मैं इसमें वाइड कलर से कुछ डीटेल्स एड करूंगी मैं इस राखे में कुछ ट्रडीशनल चीज़े आड करना जाती हूँ इसलिए मैं इस राखे में एक स्वस्थिक साइन बनाई है और उसके साथ मैं कुछ और डीटेल्स एड करूंगी वाइड कलर के हैप से और उसके बाद हमारी जो पहली वाली राखी है वो एकतम रेडी हो चुका है अब मैं फटाफट वर्णिश का एक कोट अपलाई करूँगी और उसके बाद हमारी जो पहली वाली राखी है वो एक तम रेडी हो चका है वाउ यह बहुत अच्छी बनी है नहीं की तो जरूर ट्राइ करूँगी अब फटाफट दूसरी वरी दिखाओ मैं और जाड़ा इंटर्जान में कर सकती है थैंक्स अलोट अरे हाँ हाँ चलो हम सेकेंड डियाइवाई की तरफ चलते हैं मैंने पहले ही क्ले को राउंड शेप देकर उसमें अच्छी से जस्व अपलाई करके अच्छी से रेडी कर रखी है अब हम फटाफट इसमें कलरिंगी मैं यहाँ पर लाइट ग्रीन कल रप्लाई कर रहे हूं और उसके बाद मैं ब्लू कलर से छोटी-छोटी हाँ अड़ कर दूंगी आखिर में ब्लैक और वाइट कलर की डॉट्स आट करने के बाद हमारी जो यह वाली राखी है वो इक तम को मूली हो चुका है अभी मैं वर्निश का एक खोट अपलाई कर रहे हूं वाव यह वाली राखी रिए यह जरूर बनाऊंगी अब थर्ड वाली देख ले क्या हां ह हाँ चलो अब बढ़ते हैं थर्ड डियाईवाई की तरह सो मैंने यहांबर क्लेकवाचे से मिक्स करके राउंड शेप दे दिया है फिर मैं पैन की जिफिल के हल सेख लेके तो साइड्स में होल कर दूंगी पैन की जिफिल क्यों वो डिवाइडर का आगया अच्छेली वो डि करूंगी अभी मैं पैंसिल से एक के बाद एक सब्सक्राइड करते जाओंगी मैं यहां पर एक एवल आई बना रही हूं अभी एवल आई क्या होता है मुझे तो यह सुनके थोड़ी से डर लग रही है अरे एवल आई को एडरने वाली बात नहीं है इन फैक्ट एवल आई तो हमारी प्रटेक्ट करती है और भाईयों के लिए तो ऐसी एक राखी बनाना बनता है अब जाने जाना है इनीवेज मैं अभी ब्लू की बहुत सारी शेर्स वाइट कलर और ब्लैक कलर को अच्छे से अप्लाइग करूंगी सारी की सारी कलर्स को अच्छे से अप्लाइग करने के बाद वियर डान हमारी आखरी वाली जो राखी है वह एक तम कम्प्लीट हो चका है अरे वाह इस तो सच में बहुत अदा सुनना लग रही है मैं इसे भी ज़रू च्राइग करूंगी ठीक है ठीक है जरूर देखूंगी तो शायद कुछ बोलना भूल रही हो हाँ हाँ अभी आड आई है अब सभी को अब सभी को अक्षा बंदन की हाट जिक्षिट काव नाए एनिवेज वीडियो अब पसंद आगता है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना चैनली पे है मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए टेक क्यार बबाई एंगी क्रियाटीव